हेलो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में मैंने आपको JQuery के हाइड और शो इफेक्ट के बारे में बताया था कि हमारा हाइड और शो इफेक्ट कैसे काम करता है। जब मैं इस हाइड पे क्लिक करता हूँ तो हमारा ये ड्यू हाइड हो चुका है और जब मैं शो बटन पे क्लिक करता हूँ तो हमारा ड्यू फिर से शो हो जाता है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको JQuery के Toggle Effect के बारे में बताऊंगा। इसे कॉपी करके एक बार फिर से पेस्ट कर देता हूँ और इस शो की जगह मैं लिखता हूँ T O G G L E toggle, और यहाँ एक बटन और क्रिएट कर लेता हूँ जिसकी वैल्यू मैं टॉगल ही लिखता हूँ और इसकी क्लास में मैं टॉगल ही रखता हूँ। यहाँ भी मैं इसे कॉपी करके इसमें पेस्ट करता हूँ और इसका फंक्शन भी टॉगल, इसे सेव करके अपने पेज को रिफ्रेश करता हूँ। फ्रेंड्स, अब मैं जब इस टॉगल बटन पर क्लिक करूँगा हमारा ये ड्यू अगर हाइड है तो शो हो जाएगा और अगर शो है तो हाइड हो जाएगा। मैं इस पर क्लिक करता हूँ, आप देख सकते हैं कि हमारा ड्यू हाइड हो चुका है और जब मैं इस पर दोबारा क्लिक करता हूँ तो हमारा ड्यू फिर से शो हो गया है। फ्रेंड्स, जो काम हम हाइड और शो दो अलग-अलग फंक्शन पे कर रहे थे, टॉगल के थ्रू हम वही काम सिंगल फंक्शन से कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैं सिर्फ यहाँ पे इस टॉगल बटन पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये हाइड हो जा रहा है और जब हाइड है तो इसे दोबारा से क्लिक करता हूँ तो ये फिर से शो हो गया है। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको JQuery के कुछ और इफेक्ट के बारे में बताऊंगा। हमारे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको रिसेंटली अपडेट मिलता रहे।